सो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि TikTok video for you में जाना बंद क्यों हो जाता है। जब आप TikTok एप्लीकेशन ओपन करते हो वहां पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, for you and following. Following में उनका वीडियो आता है जिनको आप फॉलो करके रखते हो, बट कुछ कुछ भाइयों को यह नहीं पता कि कैसे चेक करते हैं कि हमारा वीडियो फॉर you में जा रहा है या नहीं जा रहा। जब आपका वीडियो फॉर you में जाता है तो आपकी वीडियो पर हजारों लाखों लाइक्स आते हैं। तो पहले मैं आपको बता देता हूं कि कैसे चेक करते हैं कि वीडियो फॉर you में जा रहा है या नहीं। TikTok एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपको मी पर क्लिक करना है, then आपको थ्री डॉट पर क्लिक करके एनालिटिक्स पर क्लिक कर देना है। अगर आपके फोन में एनालिटिक्स का ऑप्शन नहीं आ रहा तो ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा, ये वाला वीडियो देख लेना, प्रो अकाउंट बनाओ आ जाएगा। उसके बाद आपको कंटेंट पर क्लिक करना है, then आपको यहां पर किसी भी वीडियो पर क्लिक कर देना है। आपको थोड़ा नीचे की तरफ चलना है या यहां पर आपको दिख जाएगा पर्सनल प्रोफाइल फॉलो। अगर यहां पर फॉर you लिखा हुआ आ रहा है तो समझ जाओ आपका अकाउंट एकदम ओके है, आपका वीडियो फॉर you में जा रहा है, आपको कंटेंट इंप्रूव करने की जरूरत है। आप अपना किसी भी वीडियो पर ऐसे करके चेक कर सकते हो। ये देखो, follow personal profile and sound, मेरा वीडियो फॉर you में नहीं जा रहा। क्यों नहीं जा रहा वही मैं आपको बताने वाला हूं, आपको क्या मिस्टेक्स नहीं करनी चाहिए। अगर यहां पर कोई वीडियो आपका शो नहीं हो रहा तो आपको बैक जाना है, बैक जाना है, किसी भी वीडियो पर आपको क्लिक कर देना है। किसी भी वीडियो पर क्लिक करने के बाद आपको थ्री डॉट पर क्लिक करके यहां पर एनालिटिक्स पर क्लिक करना है। उसके बाद आप चेक कर सकते हो कि मेरा कौन सा वीडियो फॉर you में जा रहा है और कौन सा वीडियो फॉर you में नहीं जा रहा। गाइज, मैंने आपको एक बात बताई हुई है कि अगर आपकी वीडियो पर अच्छा वॉच टाइम आता है तो आपका वीडियो फॉर you में जरूर जाता है। ये देखो, मैं इस वीडियो के एनालिटिक्स पर आपको जाकर दिखाता हूं। ये वीडियो देखो मेरा तेरह सेकंड का था और इस वीडियो पे एवरेज वॉच टाइम सत्रह सेकंड का आया। उसके बाद भी TikTok ने ये वीडियो फॉर you में नहीं भेजा। पता है क्यों? क्योंकि तुम्हारे भाई ने कुछ मिस्टेक्स की हैं जो कि आपको नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, अदरवाइज आपके साथ भी ऐसा हो सकता है। ये देखो तेरह सेकंड का वीडियो है और सत्रह सेकंड का वॉच टाइम, फिर भी वीडियो फॉर you में नहीं गया। मेरा हर एक वीडियो फॉर you में जाता था, जितने भी मैं शायरी वाले वीडियो बनाता था, पॉपुलर क्रिएटर्स मेरे साउंड पे वीडियो बनाते थे, काफी अच्छा रिस्पॉन्स मेरी वीडियो पे आता था, हर एक वीडियो मेरा फॉर you में जाता था। अचानक से वीडियो फॉर you में जाना बंद हो गया। रीजन यही था, मैंने इस वीडियो में ऑलरेडी बताया हुआ है कि किसी बंदे ने मेरे अकाउंट पर ऑटो व्यूज मारने शुरू कर दिए थे। किसी Website पर जाकर मेरी वीडियो का लिंक पेस्ट किया, मेरी वीडियो पर ऑटो व्यूज मार दिया। उससे क्या होता है कि वीडियो का रीच रुक जाता है। TikTok ये समझता है मैं खुद ऑटो व्यूज मार रहा हूं, तो किसी बंदे ने मेरे अकाउंट के साथ ऐसा कर दिया था, इसलिए वीडियो फॉर you में जाना बंद हो गया था। उसके बाद मैं रेगुलर नहीं रहा क्योंकि मेरा वीडियो फॉर you में जाना बंद हो जाता है। आप एक बात सोचो, अगर आप खाना नहीं खाओगे और काफी टाइम तक नहीं खाओगे तो आप बीमार पड़ जाओगे। तो TikTok अकाउंट भी ऐसा ही समझकर चलो, अगर आप इसको हर रोज वीडियो नहीं दोगे तो ये भी बीमार पड़ जाएगा। तो मैंने रेगुलर वीडियोस को पोस्ट करना बंद कर दिया, इसलिए मेरा TikTok अकाउंट एकदम बेकार हो गया।
ForYou में वीडियो जाना बंद हो गया। बट इस अकाउंट को मैं नहीं छोड़ूंगा because इस पर बहुत ही ज्यादा मेहनत से मैंने इतने ज्यादा फॉलोअर्स किए और एक्टिव फॉलोअर्स किए, ठीक है। तो मैं TikTok टीम से कांटेक्ट कर रहा हूं, बात कर रहा हूं, वहां से रिप्लाई आता है, कभी नहीं आता, और लॉकडाउन की वजह से अभी रिप्लाई नहीं आ रहा। बट मैं आपको सॉल्यूशन जरूर बताऊंगा जैसे ही मेरे पास एकदम एग्जैक्ट रिप्लाई आता है, सही तरीका वो मेरे को बताते हैं कि अकाउंट को सही कैसे करते हैं अगर वीडियो ForYou में नहीं जाता। अगर आपके साथ भी सेम सीन हो रहा है और आप अच्छा अच्छा वीडियो बना रहे हो, आपकी वीडियो पर अच्छा वॉच टाइम आ रहा है, तो उस अकाउंट को छोड़ना नहीं है, उस अकाउंट को डिलीट नहीं करना, अदरवाइज आप अपना सेकंड अकाउंट भी ग्रो नहीं कर पाओगे, याद रखना। कुछ पर्सन क्या करते हैं, किसी भी स्टार का इंस्टाग्राम स्टोरी डाउनलोड करते हैं या यूट्यूब से उनका इंटरव्यू वाला वीडियो उठाकर TikTok पर पोस्ट कर देते हैं। उनको कुछ टाइम के लिए मिलियंस में व्यूज मिल जाते हैं, हजारों लाखों लाइक्स मिल जाते हैं। बट कुछ टाइम के बाद जब वो अपना वीडियो पोस्ट करते हैं तो उनकी वीडियो पे वही चालीस पचास साठ अस्सी नब्बे एक हजार दो हजार लाइक्स मिलते हैं। तो भूल कर भी ये मिस्टेक ना करें, किसी भी स्टार का वीडियो कॉपी मतलब डाउनलोड करके पेस्ट ना करें, याद रखना। कुछ पर्सन ऐसा करते हैं, रेगुलर वीडियोस बना रहे हैं, हर रोज चार से पांच वीडियोस बना रहे हैं, तो कुछ दिन बाद जब उनको ज्यादा व्यूज नहीं मिलते, वीडियो ForYou में नहीं जाता, तो तुरंत वीडियो बनाना छोड़ देते हैं। तो ये भी एक सबसे ज्यादा तगड़ी वाली प्रॉब्लम है, ऐसा भूलकर भी मत करना, अदरवाइज आपका TikTok वीडियो ForYou में जाना बंद हो जाएगा। एक बहुत ही ज्यादा जरूरी बात मैं आपको बता देता हूं, कभी कभी TikTok पर आपने ऐसा वीडियो जरूर देखा होगा जो कि एकदम बेकार वीडियो होता है, ठीक है, जो कि TikTok पर नहीं होना चाहिए था, बेकार कंटेंट होता है, TikTok की कम्युनिटी गाइडलाइंस को वायलेट करता है। कभी कभी क्या होता है, कोई बंदा बाइक से जा रहा है, बहुत ही ज्यादा स्पीड से जा रहा है, वही वीडियो TikTok पर पोस्ट कर देते हैं। कुछ टाइम के लिए वो वीडियो रहता है और उसके बाद डिलीट हो जाता है। जब आपका वीडियो उस तरह का वायरल हो जाता है तो आप आगे भी ऐसा ही वीडियो बनाने की कोशिश करते हो। जैसे ही TikTok टीम की नजर में आपका अकाउंट आता है तो आपकी सभी वीडियो डिलीट कर दी जाती है। तो ये हरकत आपको भूल कर भी नहीं करनी, अदरवाइज आपका TikTok अकाउंट खतरे में आ जाएगा। और ये बात मैंने आपको ऑलरेडी बताई हुई है कि गलत वीडियो के साथ भूल कर भी ड्यूट मत करना, अदरवाइज आपका जो TikTok अकाउंट है वो भी हमेशा के लिए सस्पेंड हो सकता है। अब आप मेरे को कमेंट करके बताइए कि आपके साथ कौन सी प्रॉब्लम हो रही है, एंड एनालिटिक्स में जाकर चेक करो कि आपका वीडियो ForYou में जा रहा है या नहीं जा रहा। अगर नहीं जा रहा तो भी कमेंट करके बताना। अगर आपका वीडियो ForYou में जाता है तो कितना परसेंट कितना परसेंट जाता है, मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। तुम्हारे भाई को भी पता चले कि किन भाइयों के साथ क्या प्रॉब्लम हो रही है। और जो भी आपकी प्रॉब्लम है एट the rate अपना मतलब TikTok का यूजर नेम लिख देना और प्रॉब्लम लिख देना, तुम्हारा भाई जरूर आपको सॉल्यूशन देगा। कोई और प्रॉब्लम है भाई को आप इंस्टाग्राम पर डी एम कर सकते हो। और तुम्हारा भाई ने टिकटॉकर्स एंड यूट्यूबर्स के लिए एक मोटिवेशनल वीडियो बनाया था, अभी तक नहीं देखा जरूर देख लेना, याद से देख लेना, मोटिवेट हो जाओगे। और ये वाला वीडियो भी देख सकते हो, यहां पर क्लिक करके junnu ki tech को सब्सक्राइब कर सकते हो, यहां पर क्लिक करके अरमान जुनैद को। मैं आपसे मिलता हूं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।